अस्सलाम वालेकुम तो आज हम बना रहे हैं tikka biryani, वो भी बहुत ही आसान तरीके से और इसका मसाला भी हम घर पर ही बनाएँगे। सबसे पहले हम 18 से 20 साबुत गोल लाल मिर्च लेंगे, टू टेबल स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून साबुत काली मिर्च, तीन बड़ी इलायची, वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून सौंफ, दस से बारह लौंग, दो बादियानी के फ्लावर। अब हम इन सारे मसालों को पैन में डालकर सौटे कर लेंगे। हमें इसको दो से तीन मिनट तक भुनना है और फिर हम इसको प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद हम इसको ग्राइंडर में डालेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करके हम इसका अच्छी तरीके से पाउडर बना लेंगे। देखें इस तरीके से। अब हम थ्री टेबल स्पून अलग करेंगे। मैक्सिमम ये सिक्स टेबल स्पून तक बना है। तो हम थ्री टेबल स्पून एक बाउल में ऐड करेंगे और थ्री टेबल स्पून अलग करके रख देंगे। इसके बाद हम इसमें one tea one tablespoon salt, half teaspoon हल्दी, one tablespoon red chilli powder, one four teaspoon red food colour, two tablespoon lemon juice, one twenty five gram yogurt यानी कि एक पाव दही। इसके बाद सिक्स टेबल स्पून ऑयल और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें चिकन ऐड कर लेंगे। चिकन हमारी टू के जी है यानी कि दो किलो चिकन, और इसमें अच्छी तरीके से मसाला लगा लेंगे। ये देखिए हमारी चिकन में कितनी अच्छी तरीके से मसाला लग चुका है। अब हम इसको वन आवर तक मैरिनेशन के लिए रख देंगे। ये देखिए आफ्टर वन आवर हमारी चिकन मैरिनेट अच्छी तरीके से हो चुकी है। अब हम इसको एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डाल देंगे। इसको इतनी अच्छी तरीके से डालेंगे ताकि ये टूटे नहीं और बाकी जो इसका मसाला बचा है वो भी हम इसके ऊपर डाल के इसको कवर करके आधे घंटे तक पकाएंगे। ये देखें आधे घंटे बाद ये हमारी चिकन रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें कॉयल की स्टीम देंगे। ये हमने कॉयल को फ्लेम पे रख के हल्का सा जला दिया था। अब हम इसको एक बाउल में रखेंगे और कढ़ाई में रखकर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और कढ़ाई को कवर कर लेंगे। अब इसका सेकंड प्रोसेस, जिसके लिए हमें चाहिए one tablespoon red chilli powder, one teaspoon हल्दी, आठ छोटी इलायची, छः छोटी ग्रीन चिल्ली, तीन से चार बड़े तेज़ पत्ते, चार टमाटर, छः से सात आलू, वन कप योगर्ट, छः सात आलू बुखारा और बाकी जो मसाला रह गया था बिरयानी का वो एक cup brown onion, two tablespoon कसूरी मेथी।
हाफ़ कप धनिया और हाफ़ कप पुदीना। फिर हमने एक पॉट ले लेना है जिसमें हम एक कप ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें ब्राउन अनियन ऐड कर देंगे और इसको हल्का सा सौटे कर लेंगे। फिर हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, ये टू टेबल स्पून है। और फिर हम इसमें तेज़पात, इलायची, हरी मिर्चें और मसाले ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन दूर हो जाए। और फिर हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे। और ये जो हमारा रिमेनिंग मसाला था वो भी ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून जितना, और आलू बुखारे ऐड कर देंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर हमने क्यूब शेप में कट कर लिए थे। सॉल्ट, इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे थोड़ा सा पानी डालकर। अब हम इसमें योगर्ट ऐड करेंगे। फिर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये सारे मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुके हैं और टमाटर भी गल चुके हैं। अब हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे और फिर इसमें आलू ऐड करेंगे। ये आलू हमने यहाँ पर सात से आठ यूज़ किए हैं, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक यूज़ कर सकते हैं। फिर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको थोड़ी देर तक कवर करके पकने के लिए छोड़ देंगे, थोड़ा सा पानी डालकर। अब हम अपने थर्ड प्रोसेस की तरफ जाते हैं। तो ये हमने पानी बॉईल करने रख दिया था। इसमें हम अपने हिसाब से सॉल्ट ऐड करेंगे चावलों के लिए और ये हमारे दो किलो चावल हैं, उसको ऐड कर देंगे। आप अपनी मर्ज़ी से नमक डालें क्योंकि बाज़ लोग ज़्यादा नमक खाते हैं और बाज़ लोग कम, तो आप अपने हिसाब से नमक को टेस्ट करके ऐड करें। देखिए हमारे चावल बॉयल हो चुके हैं, हम इसको छान कर अलग कर लेंगे। फिर ये हमने इसमें पॉट में सालन ऐड किया आलू वाला और धनिया और मिर्ची ऐड कर ली। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे जो कि हमारी रेडी हो चुकी थी। ये हमने इस तरीके से लेयर्स बनानी है।
अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। और ये हम इसका कलर बना लेंगे। तो हमने टू से थ्री टेबल स्पून मिल्क लिया है और पिंच फ़ूड कलर लिया है, यानी जर्दे का रंग। इसको मिक्स करके हमने इसका मिक्सचर बना लिया और ये चावलों के ऊपर डालकर हम इसको दम दे देंगे। ये हमने चावल दम पर रख दिए। ये देखिए हमारे मज़ेदार से tikka biryani रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने के लिए मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Enjoy your meal.